सबसे ज़्यादा आप लोग पूछते हैं कि option buying में सर कुछ ऐसा बता दीजिए कि उस तरीके की अगर option buying मैं करूँ और उस तरीके से option buying अगर प्लान की जाए तो मैं, मुझे पहले से पता हो कि मेरा रिस्क कितना होगा, मैं कितना कमाऊँगा और फिर जो रिस्क हो उसको और कम कर लिया जाएगा। और तीसरी बात, इस तरह का प्रॉफिट ना हो कि बाज़ार अगर सैंतालीस हज़ार ट्रेड कर रहा है, फोर्टी सेवन थाउजेंड ट्रेड कर रहा है, तो मुझे अपनी पोजीशन जब छियालीस नौ सौ आ जाए तो मजबूरन काटनी पड़े या सैंतालीस सौ चली जाए तो मजबूरन काटनी पड़े। तो आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए एक रेंज में प्रॉफिट एज अ बायर। तो मैं उस कंडीशन को बताता हूँ। सबसे पहला आपको क्या करना होता है, मेरे साथ चीज़ों को समझते जाइए। आप लोग बोलेंगे तो इसका डिटेल वीडियो भी आपके लिए बना दूंगा। अभी क्या है, मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट आपको बता रहा हूँ, आप उतना करेंगे और हमेशा चीज़ें आसान रहेंगी। आप मुझे बस इतना बताइए कि अभी बाज़ार सैंतालीस पाँच सौ ट्रेड कर रहा है, क्या मैंने बोला सैंतालीस चार सौ तेरह अभी ट्रेड कर रहा है, ये स्पॉट प्राइस दिख रहा है, सैंतालीस चार सौ तेरह ट्रेड कर रहा है, forty seven four one three. तो मैं आपसे पूछता हूँ, आप ये बताइए कि अगले हफ्ते की एक्सपायरी, जैसे ये एक्सपायरी तेरह दिसंबर है, चलिए इसकी बात नहीं करते हैं, इसके नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी करते हैं बीस दिसंबर। अब मैं आपसे ये पूछूंगा ही नहीं कि प्राइस अप साइड बीस दिसंबर तक ऊपर मोमेंटम होगा, नीचे मोमेंटम होगा, छोड़ दीजिए इन बातों को। आप मुझे बस इतना बताइए कि अगली एक्सपायरी किस रेंज में हो सकती है, एक रेंज बताइए कि जैसे अभी बाज़ार सैंतालीस चार सौ अराउंड ट्रेड कर रहा है, तो आप मुझे एक रेंज बताइए। तो आपने मुझसे कहा एग्जाम्पल के तौर पर कि एक हज़ार पॉइंट की रेंज में एक्सपायरी हो सकती है। अब एक हज़ार पॉइंट की रेंज का मतलब क्या हुआ कि पाँच सौ पॉइंट ऊपर तक, तो सैंतालीस चार सौ से पाँच सौ पॉइंट ऊपर कौन सा स्ट्राइक प्राइस मिल गया, सैंतालीस नौ सौ। ध्यान रखते जाइएगा एक एक पॉइंट को जो जो बताऊं वैसे ही ट्रेड प्लान करना है, ठीक है। अब दूसरा मैं आपसे पूछता हूँ, ये बताइए निचले स्तर पे लोअर साइड 500 पॉइंट ऊपर हुआ और 500 पॉइंट नीचे, तो कौन सा स्ट्राइक प्राइस मिला, छियालीस नौ सौ। तो 500 पॉइंट ऊपर और 500 पॉइंट नीचे, तो ये हज़ार पॉइंट की रेंज हो गई। आपने कहा ठीक है। तो मैं आपसे कहता हूँ कि इस रेंज में अगर आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि बाजार कहीं ना कहीं क्लोज करेगा 1000 पॉइंट की रेंज में, मैं आपकी बात से सहमत हूँ। इस रेंज में कहीं भी क्लोज करे 1000 पॉइंट की रेंज में तो आप प्रॉफिटेबल होंगे। ये बिड करना है, ऐसा ट्रेड प्लान करना है, ऐसे ऑप्शंस को बाई करना है कि इस 1000 पॉइंट की रेंज में कहीं भी बाजार क्लोज करे तो आप प्रॉफिटेबल हो। ऑप्शन बायर क्या है कि option buying किया और ऊपर गया तो ही प्रॉफिटेबल होंगे, वो भी एक लिमिटेड टाइम जोन के साथ कि प्राइस इतना ऊपर जाना चाहिए। अगर आप सैंतालीस नौ सौ का कॉल ऑप्शन बाई करें तो हर हाल में एक्सपायरी तक प्राइस को सैंतालीस नौ सौ के ऊपर होना चाहिए, और वो भी जितना प्रीमियम पे किया है उसको जोड़कर बहुत आगे का प्रोसेस है प्रॉफिटेबल होने के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन बायर के लिए इस तरह से दिक्कत होती है। मैं कहता हूं आप बस इतना प्रेडिक्ट कीजिए कि किस रेंज में, आपने मुझे बता दिया एक हज़ार पॉइंट की रेंज में एक्सपायरी होगी, तो मैंने कहा अभी बाजार सैंतालीस से मिल गई। अब मुझे बस इस तरह का ट्रेड प्लान करना सीखना है कि इस रेंज में कहीं भी क्लोजिंग हो मेरे प्रॉफिट्स आने चाहिए, और इस रेंज से बाहर भी जाए तो मुझे पता होना चाहिए कि मेरा कितना पैसा चला जाएगा।
तो ये यहाँ पे दो चीज़ें कंफर्म हो रही हैं। पहला ये ऑप्शन बायर जो गलतियाँ करते हैं वो सारी चीज़ें स्किप कर रहा हूँ। पहला ये कि आपने ट्रेड लिया लॉन्ग के लिए और प्राइस आपके अपोजिट डायरेक्शन में जाने लगा तो आप लोग डर जाते हैं, आपको लगता है पता नहीं कितना लॉस चला जाएगा, तो आप लोग ऐसा ही कट नहीं करते। और इस चक्कर में मैंने देखा है ट्रेडर्स पाँच पाँच आठ आठ दस दस लाख एक एक ट्रेड में पैसा दे जाते हैं। ये इस काम से बचना है। तो आपको क्या करना है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए ये धन का demat account है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो ओपन कर सकते हैं। उसका एक ये प्लेटफॉर्म है, ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसी के साथ ये यहाँ पर इसका ऑप्शन बिल्डर, ऑप्शन ट्रेडर का एक प्लेटफॉर्म भी है, धन का ही है, ठीक है, आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग अपनी स्ट्रेटजीज को पहले से प्लान कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले आपको बताया कि हज़ार पॉइंट की रेंज के लिए प्लान करना है। अभी बाजार सैंतालीस चार सौ के आसपास, यहाँ पर एडजस्टमेंट प्राइस सैंतालीस तीन सौ चौदह दिख रहा है, ठीक है। तो मैंने आपसे पूछा तो आपने बताया कि ऊपर सैंतालीस नौ सौ और नीचे छियालीस नौ सौ के ऊपर, नीचे छियालीस नौ सौ के नीचे क्लोजिंग नहीं होगी। लगभग लगभग एक्सपायरी कहाँ होनी चाहिए? एक्सपायरी होनी चाहिए इस रेंज के अंदर। तो यही प्रिडिक्शन है, हज़ार पॉइंट की रेंज में कहीं क्लोज करें, हमको प्रॉफिटेबल होना है, इस तरह का ट्रेड डिजाइन करना है। तो क्या करना है समझिए। सबसे पहले यहाँ पर क्लिक कीजिए, एक्सपायरी बीस दिसंबर, ठीक है। तो ऊपर सैंतालीस तीन सौ के ऊपर क्या रेंज डिसाइड किया था? सैंतालीस नौ सौ। तो सैंतालीस नौ सौ पे पहुंचिए और अप साइड है तो कॉल साइड से सी, उसको सेल करना है। क्या करना है? सेल करना है, ठीक है। अभी बाई कर रहे हैं, समझते जाइए। इसको ऐड कर दीजिए। अभी रिक्वायर्ड मार्जिन क्या बता रहा है? चौरासी चौरासी हज़ार रुपये। मैं आपको बताऊं कितने कम फंड में ये पोजीशन आपका होगा, अभी आप देखेंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब नीचे जो रेंज डिसाइड किया था डाउन साइड, उधर का पुट, ऊपर का कॉल और नीचे का पुट। नीचे हम लोगों ने क्या डिसाइड किया था? छियालीस नौ सौ, तो नीचे का पुट सेल करना है। सेल बीस दिसंबर एक्सपायरी, बीस दिसंबर एक्सपायरी, ऊपर का कॉल सेल कर दिया, नीचे का पुट सेल कर दिया। अब आपको क्या देखना है, टोटल प्रीमियम कितना आप सेल कर रहे हैं। जो स्ट्राइक प्राइस सेल किया उसका वैल्यू जोड़ लीजिए, तो दो सौ चालीस पॉइंट, दो, दो सौ उनतालीस दशमलव पाँच है, तो दो सौ चालीस पॉइंट ये और दो सौ तीस पॉइंट ये, तो लगभग हम लोग चार सौ सत्तर पॉइंट टोटल सेल कर रहे हैं। तो मैं क्या कहता हूं कि जो कॉल ऑप्शन सेल किया है उसमें टोटल प्रीमियम जोड़कर जोड़ दीजिए कि टोटल प्रीमियम कितना चार सौ सत्तर सेल किया है और सैंतालीस नौ सौ का कॉल ऑप्शन सेल किया है। तो स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम, तो सैंतालीस नौ सौ प्लस चार सौ सत्तर, तो आप लगभग लगभग चार सौ सत्तर का मतलब क्या है, पाँच सौ राउंड फिगर, वही स्ट्राइक प्राइस आपको मिलेगा। तो सैंतालीस नौ सौ प्लस पाँच सौ, तो आपको पता लगा कि अड़तालीस चार सौ का कॉल ऑप्शन बाई करना है। जहां तक पहुंचे चार सौ सत्तर जोड़कर हम लोग पहुंचते कहां, अड़तालीस तीन सौ सत्तर तक। तो तीस पॉइंट ऊपर हमको सबसे पास का कॉल ऑप्शन क्या मिल रहा है, अड़तालीस चार सौ। तो एक कॉल अब बाई करना है, जितना प्रीमियम जोड़ने के बाद जो प्राइस मिला अड़तालीस चार सौ मिला, तो अड़तालीस चार सौ का एक कॉल ऑप्शन बाई कर लिया। यहाँ पर ये आया एक सौ आठ रुपये का, बाई कर लिया।
अब दूसरा, नीचे की तरफ strike price, put side total premium को स्ट्राइक प्राइस में घटाइए और जहां पहुंचे उसके पास का, सबसे पास का स्ट्राइक प्राइस पुट बाई कर लेना है। तो छियालीस नौ सौ में पाँच सौ को घटाइएगा, चार सौ सत्तर टोटल प्रीमियम सेल किया है तो राउंड फिगर में पाँच सौ घटा रहे हैं तो कितना आ गया छियालीस चार सौ। तो छियालीस चार सौ का एक पुट बाई करना है। क्या बाई करना है? पुट बाई करना है। प्रोसेस को समझ गए। अब यहाँ पर ये पुट हो गया, पुट इसको ऐड कर दीजिए। अब देखिए, अब एक कॉल बाई है, एक पुट बाई है, एक कॉल सेल है, एक पुट सेल है। इसको टेक्निकली कहा जाता है आयरन फ्लाई, लेकिन ये आयरन फ्लाई की तरह है नहीं। आगे क्लासेस जब आप, आप लोग ज्वाइन करेंगे, यहाँ पर इतना समय नहीं लग-, मिल पाता है कि मैं चीज़ों को बहुत ब्रीफली डिस्कस कर सकूं। क्लासेस में इसके एडजस्टमेंट बताता हूँ, ये लॉस में नहीं जाएगा कभी भी। अभी यहाँ पे प्री डिफाइंड लॉस लिख कर आएगा, लेकिन इसके एडजस्टमेंट जब आप क्लास में सीखते हैं वहाँ पर मैं आपको सिखाता हूँ कि ये एडजस्टमेंट करने के बाद चाहे मार्केट अब यहाँ से दस हज़ार पॉइंट की रैली भी देगा तब भी आप बिना लॉस दिए स्ट्रेट से बाहर निकल आएंगे, और एक हज़ार पॉइंट के जोन में कहीं भी क्लोज करेगा तो, तो प्रॉफिटेबिलिटी है। देखिए अब यहाँ पे क्या लिख कर आ रहा है, देखिए एक्सपायरी अगर छियालीस हज़ार नौ सौ चालीस पर हो तो एक्सपायरी को कितना पैसा मिलेगा, छत्तीस सौ सैंतालीस रुपये। यहाँ एक्सपायरी अगर सैंतालीस हज़ार नौ सौ पर हो तो कितना पैसा मिलेगा, छत्तीस सौ सैंतालीस रुपये मिलेगा। अगर इसके बाहर भी जा रहा है तो कहाँ तक सेफ है, देखिए छियालीस हज़ार सात सौ तक अगर एक्सपायरी हो तो भी हमको एक्सपायरी को साढ़े छः सौ सात सौ रुपये मिलेंगे ही। मतलब हज़ार पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट नीचे आए थे, दो सौ पॉइंट एक्स्ट्रा और हम लोग सेफ है। यहाँ पर देखिए सैंतालीस नौ सौ तक पूरे छत्तीस सैंतीस सौ रुपये मिलेंगे। अगर इसके बाहर निकल गया और अड़तालीस हज़ार एक सौ पचास तक, अड़तालीस हज़ार एक सौ पचास लिखा है ना, इफ प्राइस रीचेस कहाँ तक, अड़तालीस हज़ार एक सौ चालीस तक, और परसेंटेज में ये कितना मोमेंटम है, लगभग पौने दो percent, one point seven five percent का मोमेंटम ऊपर हो जाए तब भी कितना पैसा मिलेगा, कॉस्ट पर बाहर निकल आएंगे, एक्सपायरी को फिर भी सैंतालीस रुपया मिलेगा ही मिलेगा। बात क्लियर हुई? ये है pre defined profit and losses, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अभी जब हम लोग एक लॉट सेल कर रहे थे तो पैसा बता रहा था चौरासी हज़ार रुपया, ओवरऑल मार्जिन एक लाख है, लेकिन फाइनल मार्जिन इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करने में कितना मिलेगा, लगेगा उनतालीस हज़ार रुपये के आसपास आ रहा है, thirty eight nine seventy six, तो थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास। अच्छा, ये आपने स्ट्रेटजी बनाया, अभी लाइव मार्केट में आप इसको डायरेक्ट एग्जीक्यूट ऑल ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे, डायरेक्ट सारे ऑर्डर्स यहाँ पर प्लेस हो जाएंगे एक साथ। यहाँ पर पोजीशंस में आप सारे ऑर्डर्स को देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर प्री बिल्ट स्ट्रेटजीज भी आपको मिलते हैं, हालांकि वो मैं क्लासेस में समझाता हूँ कैसे उनको उपयोग में लाना है। यहाँ पर जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया ये हेजिंग का कॉन्सेप्ट है, और option buying और सेलिंग का ये कॉम्बिनेशन आपको हर बार प्रॉफिटेबल बनाएगा। क्या करना है तरीका समझ लीजिए। मैंने कहा सबसे पहले आप एक रेंज डिसाइड कीजिए। अगर बाजार छियालीस हज़ार चल रहा है तो आप मुझसे बोलिए कि ये छियालीस हज़ार का बाजार छियालीस पाँच सौ और पैंतालीस पाँच सौ के नीचे नहीं आएगा, छियालीस पाँच सौ के ऊपर नहीं जाएगा। तो मैं आपसे बोलूँगा ऊपर का कॉल और नीचे का पुट बेच दीजिए, दोनों के प्रीमियम्स को जोड़ लीजिए और ऊपर के कॉल जो बेचा है उस स्ट्राइक प्राइस में उस प्रीमियम को जोड़िए। सैंतालीस पाँच सौ और छियालीस पाँच सौ आपने बेचा है, सैंतालीस पाँच सौ का कॉल और छियालीस पाँच सौ का पुट, तो दोनों का प्रीमियम मान लेते हैं मिलाकर पाँच सौ रुपये आ रहा है, तो ऊपर आपको जोड़ लेना है सैंतालीस पाँच सौ में पाँच सौ, तो क्या बाई करने को मिलेगा अड़तालीस हज़ार का कॉल। नीचे छियालीस पैंतालीस पाँच सौ में से पाँच सौ पॉइंट घटा लेना है, तो क्या बाई करने को मिलेगा पैंतालीस हज़ार का पुट। इस तरह से हर बार आप प्लान कर सकते हैं हर वीक के लिए। अब देखिए एक हज़ार पॉइंट का आपको दायरा मिल रहा है प्रॉफिटेबिलिटी के लिए। option buying में प्राइस आपके साइड चलकर जाता है तो भी आप लॉस कर देते हैं, और ये बाई प्लस सेल का ट्रेड है, बहुत सेफ है आपके लिए, ठीक है। इस तरह से जब आप अपनी ट्रेड प्लान करते हैं तो आपको समझ आता है कि हाँ अब प्रॉफिटेबिलिटी आ सकती है, ठीक है। बहुत आसानी से इन इन सारी चीज़ों को आप सीख सकते हैं। अगर ये कंटेंट देखिए, जो चीज़ें मैं आपको सिखा रहा हूँ बहुत रियलिस्टिक है। अगर आपको ये पसंद आता है, आगे अपने मित्रगणों के साथ, परिजनों के साथ शेयर कीजिए, अपने फैमिली मेम्बर्स को बताइए, वो लोग भी इन चीज़ों को सीखेंगे और बहुत आगे तक जाएंगे। चलिए, शुभ रात्रि, धन्यवाद।